जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही देखा है, बिल्कुल सही सुना है, बिल्कुल सही वीडियो आप देख रहे हैं। आप घर बैठे आप अपने आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक कर सकते हैं, आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है। खुद आप घर बैठे रहेंगे और एक बाहर से एक आदमी आएगा सरकारी और आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक करके जाएगा, आपका फ़ोटो स्कैन करेगा, सब कुछ आपका स्कैन करके और आपका घर बैठे आपका आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक और email id भी लिंक कर देगा। आपको कहीं भी जाने की जरूरत नहीं है, कुछ भी नहीं करने की जरूरत है, सिर्फ आपको इस वीडियो को देखना है और मैं आपको छोटा सा प्रोसेस बता रहा हूँ, इसको फॉलो कर लेना है। और घर बैठे जो समस्या थी आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक करने की, जो काफ़ी टाइम लग जाता है, अपॉइंटमेंट नहीं मिलता था, परेशानी होती थी, वो सब परेशानी ख़त्म। इस वीडियो को पूरा देखें, वीडियो को स्किप मत करें, वीडियो को लाइक करें, यहाँ पर सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें चैनल और यहाँ से वीडियो को जितना हो सके सबको शेयर करें ताकि सभी को पता चले।
दोस्तों, राज्य सरकार की इस
और कमेंट में आपको लिखना है क्या आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक है या नहीं। उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है, छोटा सा एक प्रोसेस करना है दोस्तों। आपको यहाँ पर देखिए इस वेबसाइट को ओपन करना होगा। ये जो वेबसाइट है इंडिया इंडियन पोस्ट यानी कि भारतीय डाक सेवा, जो आधार कार्ड को मोबाइल नंबर से लिंक करने का काम कर रही है। बिल्कुल ये नया अपडेट है, बिल्कुल नई अपडेट है आधार कार्ड की। तो ये जो लिंक है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे दूंगा। यहाँ पे ये जो आप वीडियो देख रहे हैं इस टाइटल पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक मिल जाएगा। आप इस लिंक पे क्लिक करके सीधा डायरेक्ट आप इस पेज पे आ जाएंगे। अब दोस्तों आपको आधार कार्ड को आधार कार्ड में मोबाइल नंबर कैसे लिंक करना है, अब यहाँ पे कैसे कोई बंदा घर पे आके आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक करेगा, तो सबसे पहले आपको अपना नाम डाल देना है। जो आप जो आपका नाम आधार कार्ड पे वही आपको नाम यहाँ पर लिखना है। उसके बाद आपको एड्रेस, आपको वही एड्रेस लिखना है जो आपके आधार कार्ड में है। उसके बाद वही पिन कोड डालना है। उसके बाद अगर आप email id अपने फ़ोन अपने आधार कार्ड में अपडेट कराना चाहते हैं तो यहाँ पर अपडेट कर सकते लिख सकते हैं। अगर आपके आधार कार्ड में पहले से email id है तो आपको वही email id यहाँ पर डालना है। और यहाँ पर मोबाइल नंबर आप जो लिंक कराना चाहते हैं वो आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर डालना है। उसके बाद यहाँ पर सेलेक्ट सर्विस का एक ऑप्शन मिलेगा। सेलेक्ट सर्विस में आपको यहाँ पे ippb आधार सर्विस आपको ये चीज़ सेलेक्ट करनी है। ये चीज़ सेलेक्ट करने के बाद नीचे आपको सेलेक्ट का ऑप्शन मिलेगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं U I D I mobile and email to Aadhaar linking update, आपको ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है। ये जो आप ऑप्शन देख रहे हैं mobile email to Aadhaar linking update, आपको ये वाला टिक करना है। फर्स्ट वाला जो टिक है, आपने जीरो से पाँच साल का बच्चा उनका आप यहाँ पर आधार बना सकते हैं। तो इस तरीके से आपको ये यहाँ पे करने के बाद आपको रिक्वेस्ट ओटीपी पे क्लिक करना है। जैसे ही आप रिक्वेस्ट ओटीपी पे क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल, जो आपने मोबाइल नंबर दिया है उस मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा। इस प्रकार से मैं दिखाता हूँ। तो दोस्तों इस तरीके से आपके मोबाइल पे एक ओटीपी आएगा और इस ओटीपी में यहाँ पर भर कर यहाँ पे इसको वेरीफाइड कंफर्म कर लेना, कंफर्म सर्विस रिक्वेस्ट। तो इस तरीके से आपका सक्सेसफुली जो कि रिक्वेस्ट ले लिया जाएगा भारतीय डाक के द्वारा। तो जैसी भारतीय डाक के द्वारा ये सब रिक्वेस्ट ले लिया जाएगा तो आपके घर पे जो आपने एड्रेस डाला है उस एड्रेस पे आपके नंबर पे कॉल करके एक डाक से एक आदमी आएगा, सरकारी आदमी आएगा, जो आपके घर पे आने के बाद आपका फ़ोटो लेगा, स्कैन करेगा, अंगूठा थंब वगैरह लगाएगा और आपका आधार कार्ड में mobile number, email ID link कर देगा। तो इस प्रकार से आप घर बैठे अपने मोबाइल से मोबाइल से ही या फिर घर पे आकर ही बंदा आधार कार्ड में मोबाइल नंबर और email ID link कर देगा मात्र दो मिनट के अंदर। तो इस तरीके से दोस्तों बहुत ही ज़बरदस्त ये अपडेट है, बहुत ही अच्छी ये खबर है। तो इस वीडियो को इसी बात पर लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।